मैंने अक्षय कुमार को रेखा और सुष्मिता सेन के साथ रंगे हाथों पकड़ा था। Raveena Tandon के इस बयान ने तहलका मचा दिया है। ये बात जग जाहिर है कि अक्षय और रवीना का लंबा अफेयर चला था। दोनों ने एक दूसरे से मंगनी भी कर ली थी और घर में शादी की तैयारियां शुरू हो चुकी थी। लेकिन कहा जाता है कि इनके प्यार के बीच रेखा ने अपना बीज बो दिया। तेरह साल छोटे अक्षय पर रेखा अपना दिल हार गईं और दिलो जान से उन्हें प्यार कर बैठी। बात साल उन्नीस सौ छियानवे में रिलीज हुई फिल्म खिलाड़ियों का खिलाड़ी के वक्त की है। इस फिल्म में अक्षय, रेखा और रवीना ने साथ काम किया। फिल्म में रवीना रेखा की छोटी बहन बनी थी। फिल्म में अक्षय कुमार और रेखा के इंटीमेट सीन्स भी थे। उन दिनों अखबार और मैगजीन अक्षय और रेखा के लिंकअप की खबरों से पट चुके थे। उन दिनों अक्षय और रवीना का भी अफेयर चल रहा था, लेकिन कहा जाता है कि बावजूद इसके रेखा दोनों के बीच आ गईं। स्टारडम मैगजीन में रवीना का इंटरव्यू बड़े-बड़े अक्षरों में छपा था, जिसमें रवीना ने कहा था कि मैंने अक्षय कुमार को रेखा और सुष्मिता सेन के साथ रंगे हाथों पकड़ा। हालांकि बाद में रवीना ने कहा कि दोनों के बीच कुछ ऐसा नहीं था, बल्कि अक्षय कुमार तो रेखा से अपना पीछा छुड़ाकर भागना चाहते थे। रवीना ने कहा था कि मुझे नहीं लगता कि अक्षय का कभी रेखा से कोई लेना देना था। सच तो ये है कि अक्षय हमेशा रेखा से दूर भागते रहे। केवल फिल्म की वजह से ही अक्षय ने रेखा को झेला था। रवीना ने बताया कि रेखा अक्षय के लिए घर से लंच का डब्बा तक लाना चाहती थी और इसके बाद रवीना ने ये कहते हुए झंडा गाड़ दिया कि ये चीजें अब कुछ ज्यादा ही आगे जा रही हैं। इस इंटरव्यू के बाद एक तरफ अक्षय और रवीना का रिश्ता टूट गया तो दूसरी तरफ रेखा भी अक्षय से दूर हो गई। लेडी लव कहे जाने वाले अक्षय कुमार भी अकेले पड़ गए थे और फिर उनकी जिंदगी में ट्विंकल खन्ना की एंट्री हुई और फिर दोनों ने शादी रचा ली। हालांकि काफी सालों बाद रवीना और अक्षय के रिश्ते सुधर गए हैं और दोनों साथ में welcome three में भी काम कर रहे हैं, लेकिन उस घटना के बाद रेखा और अक्षय एक दूसरे से नजरें नहीं मिला सके। रवीना का ये बयान अचानक फिर से वायरल हो गया है और इसकी वजह है कि अक्षय के साथ उनका कमबैक। वेल, आप क्या कहेंगे इस पर? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood Pe Charcha को सब्सक्राइब कीजिए।